हाय सबका स्वागत है The Nutri Girl चैनल पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और आज मैं करूंगी अनबॉक्सिंग सैमसंग की एक लेटेस्ट डिवाइस की, जो कि की है हमारा सैमसंग का S22। इस डिवाइस की प्राइस की अगर मैं बात करूं तो इसका आठ जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला वेरिएंट हमारा सेवेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज के प्राइस में आपको मिल जाता है। तो फटाफट से करते हैं इसको अनबॉक्स और मैं आपको बताती हूँ कि डिवाइस हमारा कैसा है। सो, ये रहा हमारा डिवाइस, जिसका कि मेरे पास है यहाँ पे व्हाइट कलर और देखने में डिवाइस हमारा ये काफी प्यारा नजर आ रहा है। तो कॉम्पैक्ट साइज में स्नैपड्रैगन Processor के साथ आया है हमारा सैमसंग का फोन। मतलब इसको देख के तो मैं काफी एक्साइटेड हूँ। डिवाइस को मैंने स्विच ऑन कर लिया है, सेटअप कर लिया है और सबसे पहले अगर हम बात करें इसके डिजाइन के बारे में तो इस बार तो मतलब सैमसंग ने खुश कर दिया है, क्योंकि आपको इस डिवाइस के अंदर मिल जाती है ग्लास बॉडी एल्यूमिनियम फ्रेमिंग के साथ। मतलब आपको हाथ में होल्ड करने में अब ये डिवाइस मतलब बढ़िया लगेगा, प्रीमियम लगेगा, सॉलिड लगेगा। मतलब पहले से अगर मैं बात करूँ, जो हमारा सैमसंग S21 था उसमें प्लास्टिक बॉडी दी थी यार, बड़ा ही दिल खराब हुआ था, लेकिन इतनी बार बोला सैमसंग को आपकी सुन ली गई है और अब हमें ग्लास बॉडी मिल जाती है जिसमें डिवाइस एक्चुअल में बहुत ही प्रीमियम फील आपको यहाँ पे देगा। वैसे देखा जाए तो दोनों ये जो हमारे डिवाइसेस हैं 21, 22, इन दोनों के अंदर आपको ज्यादा डिजाइन में डिफरेंस देखने को नहीं मिलता। आप दोनों को अगर मैं सामने रख दूं तो बताना मुश्किल है, क्योंकि मेरे पास दोनों ही वैसे व्हाइट कलर में है, तो बताना मुश्किल हो जाता है कि कौन सा वाला नया है कौन सा पुराना है। लेकिन अगर आप जैसे इनको हाथ में होल्ड करेंगे आपको पता चल जाएगा, क्योंकि बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन हाथ में होल्ड करते इसलिए पता चल रहा है क्योंकि इसके अंदर हमें नए वाले फोन में आपको थोड़ा सा बॉक्सी डिजाइन का टच दिया गया है। मतलब इसके अंदर हमारी जो बैक पैनल है वो बिल्कुल फ्लैट है और उसके अलावा जो हमारी साइड्स आ रही है वो हल्की सी कर्व्ड है। पहले थोड़ी ज्यादा कर्व थी, अब हमारी हल्की सी कर्व्ड है, तो उससे आपको डिफरेंस पता चल जाएगा और काफी प्रीमियम भी लग रहा है, सॉलिड लग रहा है डिवाइस हमारा हाथ में होल्ड करने में। पहले से देखा जाए तो डिवाइस का साइज हमारा हल्का सा कम हुआ है, लेकिन ज्यादा नहीं है। ऑलमोस्ट दोनों डिवाइसेस देखने में सेम ही लग रहे हैं। वैसे एक्चुअल में क्या-क्या चीजों में डिफरेंस आता है, क्या-क्या चीजों में इंप्रूवमेंट करी गई है, ये आपको मैं बता दूंगी। इस डिवाइस, इन दोनों डिवाइसेस का कंपैरिजन आपको मिल जाएगा इसी चैनल पे, तो चैनल को करें जरूर सब्सक्राइब। और वैसे इसी डिवाइस के साथ हमारे पास कंपटीशन में एक और मतलब डिवाइस आ जाता है जो कि, कि है हमारा आईफोन 13। वो उसके अंदर भी आपको ऐसे बॉक्सी डिजाइन ही मिलता है। दोनों में मतलब सेम डिजाइन हो गया, उसके बाद आपका सेम साइज हो गया और साथ ही आपको प्राइस भी सेम ही बजट में मिल जाते हैं। तो इन दोनों का कंपैरिजन भी मिल जाएगा कि इनमें से कौन सा आपके लिए बेस्ट रहेगा। इसके अलावा इस डिवाइस पे वापस आते हैं। इसके अंदर आपको I P sixty dust and water resistant rating मिल जाती है जो कि डेढ़ मीटर तक टेस्टेड है और आपको मतलब हल्के फुल्के पानी में अगर यूज करना पड़ जाए डिवाइस को तो दिक्कत की बात यहाँ पे नहीं है। इसके अलावा डिवाइस के अंदर पोर्ट्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे हमारे पास नीचे की साइड आपको स्पीकर ग्रिल मिलती है, उसके साथ हमारा टाइप सी पोर्ट है, साथ ही माइक है, साथ ही है हमारी सिम ट्रे। आपको डिवाइस के अंदर फाइव जी सपोर्ट मिल जाता है, वो भी सोलह बैंड्स में, और आपको डुअल सिम की यहाँ पे ऑप्शन मिल रही है। अच्छी चीज ये है कि आपको वाटर सीलिंग भी मिल जाती है इसकी सिम ट्रे पे।
इसके अलावा राइट साइड में हमारे पास पावर बटन है, उसके ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स हैं। टॉप साइड में हमारे पास सेकेंडरी माइक है, लेफ्ट साइड क्लीन है और बैक साइड में हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, जिसके अंदर आपको 50 प्लस 10 प्लस 12 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिल गया। इसके साथ फ्रंट साइड में आप देख सकते हो आपको मिलता है जो सेल्फी कैमरा, वो पंच होल डिजाइन में है 10 मेगापिक्सल का, और आपको डिवाइस के अंदर यहाँ पे इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल रहा है, जो कि काफी मतलब ऊपर की साइड है। मुझे बेटर लगी इसकी पोजीशन, आप आराम से एक हाथ से भी डिवाइस को अनलॉक कर सकते हैं। वैसे जो हमारा ये डिवाइस है ये लाइट वेट ही है, 166 ग्राम्स का है, मतलब लाइट वेट है तो एक हाथ से होल्ड करने में आपको प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आएगी, आप इजीली होल्ड कर सकते हैं। लेकिन थोड़ी सी बैक फ्लैट होने की वजह से अगर कुछ टाइप करना हो तो आपको दो हाथों को यूज करना ही पड़ेगा। वैसे देखा जाए तो डिजाइन वाइज लुक वाइज मुझे डिवाइस काफी ठीक लगा। थोड़ा सा अगर पिछले वाले से थोड़े से अगर चेंजेस ले आते कैमरा मॉड्यूल साइड में या फिर हल्का सा और, तो और बेटर हो जाता। पहले से लुक थोड़ी सी हमारी ज्यादा सिमिलर आ रही है। इसके अलावा डिवाइस के अंदर आपने एक चीज देखी होगी कि हमें 3.5 mm हेडफोन जैक नहीं मिलता, ना ही बॉक्स के अंदर आपको कोई कनेक्टर मिलता है। मतलब मुझे लगता है अब हमें इस चीज के ऊपर आना पड़ेगा। पहले सैमसंग को पीछे पड़ पड़ के हमने ग्लास बॉडी ली है, अब बड़ी मुश्किल से हमें कनेक्टर के लिए यहाँ पे रिक्वेस्टें करनी पड़ेगी कि हमें कनेक्टर मिल जाए। इसके अलावा अच्छी चीज ये कि आपको डिवाइस के अंदर यहाँ पे नॉक सिक्योरिटी भी मिल जाती है, तो डिवाइस आपका थोड़ा सा सिक्योर्ड रहता है। अब इसके साथ आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं मेन मुद्दे के बारे में, जो कि है हमारे इस डिवाइस की परफॉर्मेंस। परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूं तो आपको यहाँ पे मिलता है बहुत ही तगड़ा चिपसेट, जो कि है हमारा स्नैपड्रैगन का 8 जनरेशन 1, जिसके अंदर आपको मतलब तगड़ी परफॉर्मेंस इस डिवाइस के अंदर देखने को मिलेगी, चाहे आप कोई भी काम करें। अगर हम देखें एन टू स्कोर की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे हमारा एट लाख एट्टी थाउजेंड के आसपास हमारा स्कोर आया है। उसके साथ डिवाइस के अंदर आपको यूएफएस 3.1 की स्टोरेज मिलती है, LPDDR5 की RAM मिल जाती है, जिसके अंदर मैंने अगर स्टोरेज टेस्ट रन करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 1726 एमबीपीएस के आसपास हमारी रीड स्पीड है और 1080 के आसपास हमारी राइट स्पीड आती है। और इसके साथ अगर मैं बात करूं सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट की, तो यहाँ पे डिवाइस के अंदर थोड़ा थ्रॉटलिंग आपको देखने को मिल रही है, हीटिंग भी देखने को मिल रही है। मतलब जो मैंने टेस्ट रन किया उसके अंदर 43 डिग्री तक हमारा यहाँ पे टेम्परेचर चला गया था डिवाइस का, और उसके अलावा डिवाइस का 71% हमारा स्कोर आया, मतलब आपको मतलब 29-30% का थ्रोटल इस डिवाइस के अंदर देखने को मिल रहा है। अब एक्चुअल में हो सकता है ये इस डिवाइस के हमारे कॉम्पैक्ट साइज की वजह से हो, हो सकता है जो हमारा इसका प्लस वाला वेरिएंट आया है S22 plus उसके अंदर हमें ना देखने को मिले, लेकिन क्या होता है उसमें वो मैं आपको बता दूंगी। उस डिवाइस की भी अनबॉक्सिंग आपको मिल जाएगी इसी चैनल पे, तो वो हम तब देखेंगे। अभी इसके अंदर तो हमें थ्रॉटलिंग और हीटिंग थोड़ी देखने को मिल रही है। वैसे अगर मैं गेमिंग की बात करूं तो यहाँ पे डिवाइस के अंदर हमें काफी अच्छी गेमिंग परफॉर्मेंस मुझे देखने को मिली। मतलब अभी जितनी भी देर मैंने खेला था यहाँ पे, आपको अगर बीजीएमआई की मैं बात करूं तो आपको एचडी ग्राफिक्स के हाई फ्रेम रेट पे गेम रिकमेंडेड थे, जिसके अंदर वैसे हम ग्राफिक्स को बढ़ा भी सकते हैं, एचडीआर ग्राफिक्स के एक्सट्रीम फ्रेम रेट पे आप गेम को ले जाके खेल सकते हैं। गेमिंग में एक्चुअल में रिजल्ट कैसा आया वो मैं आपको टेस्टिंग में बताऊंगी। मतलब थ्रॉटलिंग होती है और उसके अलावा जैसे हीटिंग होती है तो कोई फ्रेम ड्रॉप आपको पूरे एक घंटे की गेमिंग में देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा, वो तो सारी चीजें मैं आपको टेस्टिंग में बताऊंगी। लेकिन अभी जैसे मैंने जितने भी इस डिवाइस के अंदर गेमिंग करी उसमें जो मुझे एक बहुत बड़ा इशू देखने को मिला वो है हमारे इस डिवाइस की Battery का। मतलब यार स्नैपड्रैगन Processor जो होते हैं हमारे वैसे ही Battery थोड़ी सी ज़्यादा कंज्यूम करते ही हैं क्योंकि पावरफुल Processor होते हैं। अब यहाँ पे क्या है कि आपको डिवाइस के अंदर जो Battery कंजप्शन है वो थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिल रहा है। और दुख की बात ये है कि इस डिवाइस के अंदर आपको मिलती है थोड़ी छोटी Battery, मतलब लास्ट ईयर से भी अगर मैं कंपेयर करूं तो आपको Battery और कम कर दी है सैमसंग ने। पहले 4000 एम ए एच की थी, अब हमारी 3700 एम ए एच की आपको Battery मिल रही है। मतलब ये चीज़ मुझे समझ में नहीं आई कि आपको पता ही था कि जब स्नैपड्रैगन Processor आप यूज़ कर रहे हो तो वो ऑलरेडी ज़्यादा कंज्यूम करेगा Battery, तो आपने कम क्यों कर दी? उतनी भी दे देते तो एक अलग बात थी। मतलब अब कितनी देर में <laughs> ये डिवाइस आपका मतलब कितने घंटे निकालेगा, एक दिन तो नहीं निकाल पाएगा, कितने घंटे निकालता है वो मैं आपको सब कुछ बताऊंगी टेस्टिंग के अंदर कि एक्चुअल में कैसा Battery बैकअप आपको मिलेगा। मेरे हिसाब से अगर आपने इस फोन को खरीदना है तो वो क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी बन जाता है, तो वो आपको ज़रूर देखना चाहिए रिव्यूज डिवाइस का, तभी इस फोन को आप खरीदें। वैसे इस डिवाइस के अंदर दुख यहाँ खत्म नहीं होता, आगे आपको पता ही है जैसे कि हमें चार्जर नहीं मिलता बॉक्स के अंदर। ये हमारा बॉक्स है जिसके अंदर आपको सिर्फ इस डिवाइस के साथ मिलती है मतलब टाइप सी केबल और उसके साथ कुछ डॉक्यूमेंट्स, उसके साथ इजेक्शन पिन, कनेक्टर नहीं है, कुछ नहीं है, चार्जर भी नहीं है। लेकिन दुख यहाँ आता है, चार्जर नहीं है तो सबको पता है, दुख यहाँ आता है कि इसके साथ जो चार्जिंग का सपोर्ट मिल रहा है वो आपको सिर्फ 25 वॉट की मिल रही है। मतलब यार आपने सुना ही होगा कि 45 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल रहा है, लेकिन वो सिर्फ अल्ट्रा में मिल रहा है, S22 ultra में और हमारे प्लस वेरिएंट में। ये वाला जो हमारा वेरिएंट है इसमें सिर्फ 25 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। पता नहीं क्यों फास्ट कहते हैं हम इसको, लेकिन फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। तो कितना टाइम लगेगा आपको आपको पता चलेगा रिव्यू में और इसकी टेस्टिंग में। वैसे इस डिवाइस के साथ आपको वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट मिलता है, वो 15 वॉट की। तो उसमें मतलब ये है कि आप मतलब एक किस्म से ये कर सकते हो कि 3-4 घंटे के लिए आपको एक अलोन टाइम चाहिए, एक क्वालिटी टाइम स्पेंड करना हो ना कि हाँ मेरे को फ़ोन नहीं है मेरे पास, मैं रिलैक्स कर रहा हूँ, तो उस चीज़ के लिए ये चीज़ करी गई है कि आप वायरलेस चार्जिंग पर डिवाइस को लगाओ और अपनी लाइफ को एंजॉय करो, फ़ोन से दूर हो जाओ, वरना कोई फायदा तो है नहीं। इसके अलावा अगर हम आगे बात करें डिवाइस के डिस्प्ले के बारे में, तो डिस्प्ले बिल्कुल बहुत अच्छा डिस्प्ले हमें मिल जाता है। 6.1 इंच का हमारा डिस्प्ले है, डायनामिक एमोलेड 2x display, जिसके अंदर आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल रहा है और उसके साथ फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन मिल रही है। ब्राइट कलर्स मिल जाते हैं आपको, सनलाइट में यूज करने में प्रॉब्लम नहीं आएगी, डिस्प्ले में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और इंडोर में भी अगर आप यूज करते हैं तो मूवीज वीडियोस को आप काफी अच्छे से एंजॉय कर लेंगे, क्योंकि एकदम पंची कलर्स और अच्छी ब्राइटनेस आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। इसके अलावा बीजल्स भी हमारे डिवाइस के डिस्प्ले के काफी कम है, तो बढ़िया लगेगा डिवाइस आपको यहाँ पे यूज करने में। साथ ही 120 हर्ट्ज का जो रिफ्रेश रेट मिलता है उसके अंदर बहुत ही स्मूथ एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। एक तो Processor भी हमारा तगड़ा है, उसके साथ 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, तो कार रेसिंग वाली गेम्स को आप तगड़े तरीके से यहाँ पे एंजॉय कर सकते हो, जैसे मैं कर रही हूँ एसफॉल्ट 9 को। इसके अलावा वैसे डिवाइस के अंदर ऑडियो की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे हमारे पास डुअल स्टीरियो स्पीकर्स आ जाते हैं, जिसके अंदर आप सुन सकते हैं यहाँ पे ऑडियो सैंपल्स।
आपको काफी लाउड, क्लियर और बढ़िया साउंड यहाँ पे सुनने को मिलती है, मतलब आप इंजॉय करेंगे डिवाइस को एंटरटेनमेंट वाइज भी। इसके साथ बात कर लेते हैं डिवाइस के कैमरास के बारे में। तो यहाँ पे 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप है बैक में। मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का जिसके अंदर आपको OIS का सपोर्ट मिलता है, उसके साथ है हमारा 10 मेगापिक्सल का टेलीफोटो कैमरा जिसमें आपको 3x optical zoom मिल जाता है, और उसके साथ है हमारा 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, साथ ही 10 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। सेल्फी कैमरा में हालांकि मुझे लगता है कि थोड़ी इंप्रूवमेंट यहाँ पे करनी चाहिए थी, लेकिन जैसे कि हमारे सैमसंग की ऑप्टिमाइजेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं काफी अच्छी निकल के आती है, Processor भी हमारा तगड़ा है, तो पिक्स आपको ओवरऑल काफी अच्छी मिल जाती हैं। यहाँ पे कैमरा वाइज तो कोई दिक्कत की बात नहीं लगेगी। अलग अलग मैंने यहाँ पे सैंपल्स क्लिक किए हैं जिनके अंदर आपको डायनामिक रेंज बहुत ही अच्छी मिलती है, एक्सपोजर को काफी अच्छे से कंट्रोल कर पा रहा है, मतलब बैकग्राउंड में तेज धूप हो तब भी, उसके अलावा स्काई को भी काफी क्लियरली कैप्चर कर पा रहा है, और अल्ट्रा वाइड के अंदर आपको यहाँ पे कलर शिफ्ट देखने को नहीं मिलता है। आप टेलीफोटो पिक भी अगर लेते हैं तो उसके अंदर भी आपका एक्सपोजर को कंट्रोल कर पा रहा है, डिटेलिंग आपको काफी अच्छी मिल रही है। मैंने कई सारे सैंपल्स यहाँ पे क्लिक किए थे। और इसके अलावा सेल्फी कैमरे की मैं बात करूँ तो वहां पे आप देख सकते हैं आपको अल्ट्रा वाइड की ऑप्शन मिल जाती है ग्रुप सेल्फीज लेने के लिए, जो कि बढ़िया है, या बैकग्राउंड कैप्चर कर आपको करना हो। उसके अलावा आपको यहाँ पे ब्लरिंग में, बुके में कई सारे मोड्स मिल जाते हैं, आप यहाँ पे डिफरेंट पिक्स ले सकते हैं जिसके अंदर आपको एज डिटेक्शन भी अच्छा मिलता है और वाइड एंगल में भी आप अपनी बुके की पिक ले सकते हैं। तो overall selfie camera, back camera मुझे अच्छा लगा। वीडियोग्राफी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको स्टेबलाइजेशन काफी अच्छा मिल जाता है बैक कैमरा से, और उसके साथ आपको वहां पे फोकसिंग भी फास्ट मिलती है। एक्सपोजर को यहाँ पे भी काफी अच्छे से मेंटेन कर पा रहा है। बहुत ही तेज धूप में मैंने यहाँ पे शॉट लिया था। सेल्फी कैमरा का वीडियो भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे भी स्किन टोन को अच्छे से मेंटेन कर पा रहा है और आपको यहाँ पे भी स्टेबल लगेगा वीडियो काफी अच्छे से। तो आप यहाँ पे कैमरा वाइज तो डिवाइस को अच्छे से एंजॉय कर लेंगे। सो गाइस ये था हमारा डिवाइस सैमसंग का S22, जिसमें मतलब एक्चुअल में देखा जाए तो डिवाइस के अंदर यहाँ पे आपको ग्लास बॉडी भी दी गई है, उसके साथ आपको यहाँ पे Processor भी अच्छा दिया गया है। लेकिन Battery को देखा जाए तो थोड़ा यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रिस्की मामला हो गया है, उसके साथ थ्रॉटलिंग इशू भी यहाँ पे आ रहा है। मैं आपको इस डिवाइस की सारी टेस्टिंग करने के बाद रिव्यू में बताऊंगी कि एक्चुअल में आपको मतलब इस डिवाइस में कितना Battery बैकअप मिल रहा है, क्योंकि आप कोई भी फोन खरीदते हैं Battery बैकअप कितना है उससे बहुत चीज़ें मैटर कर जाती हैं। मतलब आपको यहाँ पे चार्जर भी ज़्यादा फास्ट नहीं मिल रहा, तो अगर आप ये भी सोचो कि नहीं वहाँ जाके चार्ज कर लेंगे ऑफिस में या फिर कैरी कर लेंगे चार्जर, तो वो भी इतना ज़्यादा वो आपके लिए बेनिफिशियल नहीं रहेगा, क्योंकि चार्जिंग में आपको टाइम भी लगेगा। तो ये सारी जो क्वेश्चंस हैं इनके आंसर मैं आपको सारे रिव्यू में दे दूंगी, या आप टेस्टिंग भी देख सकते हैं कि एक्चुअल में चार्जिंग टाइम कितना है डिवाइस का हमारा, उसके साथ हमारे इस डिवाइस के अंदर Battery बैकअप निकल के कैसे आता है और थ्रॉटलिंग हमारी कितनी है, मतलब उसकी वजह से परफॉर्मेंस में कोई हमें ड्रॉप देखने को मिलता है या नहीं, सारी चीज़ों के आंसर आपको मिल जाएंगे। साथ ही इसी चैनल पर आपको इस डिवाइस के साथ जो हमारा आईफोन 13 है और उसके साथ हमारा जो S21 है, दोनों के साथ कंपैरिजन भी मिल जाएगा, ताकि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाए। सो I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और साथ ही मुझे कमेंट करके बताएं कि आपका क्या ओपिनियन है इस फोन के बारे में।